हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज हम शेयर करने वाले हैं आपके साथ बिहार की बिल्कुल स्पेशल डिश आलू बड़ी बैंगन की रेसिपी। बड़ी का नाम आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना होगा तो मैं आपको बता देती हूँ। बड़ी हमारे जो बिहार में है ना, वो बहुत ही फेमस है और ये कैसे बनाया जाता है इसकी भी रेसिपी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट ज़रूर करना मुझे। मैं पर्सनली बड़ी कैसे बनती है उसकी रेसिपी मैं आपको बता दूँगी, ताकि आप इस बड़ी की रेसिपी को बनाकर उसके बाद इसको सालों साल तक स्टोर कर कर आप इस सब्ज़ी को बना सकते हैं। इस आलू बड़ी की रेसिपी को अगर आपने एक बार बनाकर खा लिया ना तो आप बिल्कुल इसका स्वाद नहीं भूल पाएंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है ये, बिल्कुल मटन चिकन को भी फेल कर देगा ये रेसिपी। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं और बिना किसी लेट के। तो सबसे पहले हम बैंगन को टुकड़ों में कट कर लेते हैं। उसके बाद हमने इसको पानी में डाल दिया है दस मिनट के लिए सोख होने के लिए, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। दस मिनट के बाद बैंगन को हम अच्छे से वॉश करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। सेम इसी तरीके से आलू को भी मैं छिलका सहित टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है, बड़े साइज़ के टुकड़ों में कट करना है। उसके बाद इसको अच्छे से वॉश करके निकाल लेना है। मैंने यहाँ पे छः सात आलू का यूज़ किया है और एक बड़ी साइज बैंगन का। उसके बाद हम प्याज और टमाटर को भी अच्छे से वॉश कर लेंगे और कट कर लेंगे। तो अब हम चलते हैं बनाने के प्रोसेस में। तो सबसे पहले कुकर में थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे, तेल को गर्म हो जाने देंगे। उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पर एक कटोरी बड़ी। बड़ी को हम अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। तो आप देख सकते हैं बड़ी लगभग एक मिनट में रोस्ट हो गया है। तो मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। और अब हम यहाँ पर सरसों का तेल थोड़ा और डाल देते हैं। मैं कुकर में सब्जी बना रही हूँ, आप चाहें तो कढ़ाई में भी बना सकते हैं। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देते हैं। उसके बाद डालेंगे जीरा, थोड़ा सा तेज़पत्ता, थोड़ा सूखी मिर्च डाल देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर तीन बड़ा साइज कटा हुआ प्याज डाला है। प्याज को डालकर हम अच्छे से भून लेंगे। फिफ्टी परसेंट तक कुक करने के बाद आपको एक से डेढ़ चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है। उसके बाद अच्छे से मिक्स करते हुए पकाना है आपको। उसके बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा कच्चा मिर्च और टमाटर डाला है। टमाटर डालने के बाद हम यहाँ पर साथ ही नमक डाल देंगे। नमक स्वाद के अनुसार आप अभी ही डाल दीजिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है मसाला। मसाले में डाला है हल्दी पाउडर, चिली पाउडर, उसके बाद डाला धनिया जीरा पाउडर, देन एक चम्मच डाला है मैंने मटन मसाला। उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। मसाले को हम तब तक पकाएंगे जब तक कि मसाले के किनारे से तेल नहीं आ जाता। लगभग तीन चार मिनट तक मसाले को कुक करना है आपको। उसके बाद हम सबसे पहले बड़ी डालेंगे। बड़ी डालने के बाद इसको एक से दो मिनट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर मिक्स करते हुए, ताकि बड़ी जो है ना मसाले को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले पहले। तो यहाँ पर लगभग दो मिनट हो चुका है, आप बड़ी देख सकते हैं अच्छे से भुन चुका है हमारा। तो अब हम यहाँ पर आलू डाल देंगे। आलू डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करते इसको भी तीन चार मिनट तक पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। बीच बीच में इसको चलाते रहना है आपको, कवर करके पकाना है। तो यहाँ पर लगभग तीन चार मिनट तक हो चुका है। आप देख सकते हैं आलू और बड़ी दोनों अच्छे से पक चुका है। लास्ट में बैंगन डालेंगे। बैंगन को लास्ट में इसलिए डालेंगे क्योंकि बैंगन जल्दी कुक हो जाता है। तो बैंगन को डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं और इसको भी चार पाँच मिनट तक और फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर। बीच बीच में चलाते रहिएगा इसको। तो लगभग यहाँ पर तीन से चार मिनट तक और हो चुका है। तो आप देख सकते हैं बैंगन, आलू और बड़ी बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है और भुन चुका है। तो ग्रेवी के लिए हम पानी डालेंगे, धनिया पत्ता, गरम मसाला, ये सब डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद इसको हम दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे कवर करके।
तो आप देख सकते हैं ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनी है हमारी। आप अगर ग्रेवी को पतला रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं इसमें। मैं ग्रेवी को हल्का मीडियम थिकनेस ही रख रही हूँ ताकि ये रोटी राइस दोनों के साथ अच्छा लगे। तो तो ये हमारी गर्मा गर्म आलू बड़ी और बैंगन की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना मेरे तरीके से। सबकी रेसिपी अलग अलग होती है, बट मेरी जो बिहार की स्पेशल डिश है ना ये, इसकी एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करना। खाने में बहुत ही टेम्पटिंग लगता है ये। एक बार बनाकर खा लोगे तो आप इसका स्वाद बिल्कुल भी नहीं भूल पाओगे। चिकन मटन भी खाना छोड़ दोगे आप। तो खाइए, बनाइए, एंजॉय कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए।